हेलो गाइस, आप देख रहे हैं टेक्निकल Service. आप इस वीडियो में सीखेगा Samsung front load washing machine है। तो कस्टमर का कंप्लेन है कि ये मशीन बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है, ड्रम जब घूमता है तो बहुत ज़्यादा चे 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 ये आपस में ये टकराने का आवाज़ करता है। तो हम लोग स्पिन मोड में हम लोग चला के अभी टेस्ट करेंगे कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं। ये तो चालू हो गया स्पिन मोड में और डोर लॉक भी हो गया। तो ये अभी देखिए ड्रम घूमेगा ये और ये आवाज़ करेगा भी। देखिए देखिए ये ड्रम घूम रहा है और आवाज़ भी कर रहा है, बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। आपस में लग रहा है ऐसा कि टकरा रहा है ड्रम। तो ये आवाज़ हो सकता है बैरिंग का या स्पेडल टूट गया है, वो कारण से ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो हम लोग अभी चेक करेंगे, पीछे का जो कवर है उसको खोलेंगे, दो स्क्रू है, दोनों स्क्रू को हम लोग खोल के, और ये पीछे का जहाँ मोटर रहता है तो ये कवर है पीछे का, तो ये भी हम लोग खोल देंगे और चेक करेंगे। तो जितना भी स्क्रू है सब हम लोग निकाल देंगे। तो ये खुल गया पीछे का कवर, और ये अभी बेल्ट भी हम लोग खोलेंगे, ये बेल्ट खोल दिए। अब ऊपर से ये कवर खोल दिए और ये ये चीज़ हम लोग खोलेंगे, डिटर्जेंट बॉक्स, पैनल, ये सब खोलेंगे। तो पैनल पहले हम लोग खोलने खोल रहे हैं। तो ऊपर भी दो स्क्रू है, दोनों स्क्रू को खोलेंगे हम लोग। और ये डिटर्जेंट बॉक्स भी है, तो स्क्रू ड्राइवर से फंसा के ये खुल गया है। अब इसमें भी ये दो स्क्रू है, तो दोनों स्क्रू को खोलेंगे। इसके बाद ये पैनल बाहर निकलेगा, पीसीबी पैनल है। तो ये स्क्रू खुल गया। अब ये लॉक में फंसा हुआ रहता है पैनल, तो ये लॉक से हटाएंगे तो ये खुल जाएगा। देखिए हर स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये लॉक से हटा रहे और ऊपर में हल्का सा खींचेंगे तो ये पैनल निकल जाएगा। और ये जैक है, जो जैक को भी खोल दिए, तो दोनों जैक को हम लोग खोल दिए। और ये पैनल को हम लोग खींचेंगे तो ये खुल जाएगा। तो ये देखिए ये खुल गया पैनल। अब पैनल का पूरा जितना भी जैक है सबको खोल के हटा देंगे। तो ध्यान रखें, जैसे जैसे पैन जैक खोल रहे हैं उसी तरह फिटिंग करना होगा। फिर फिर इधर उधर फिट कर दिए तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है। तो जैसे जैसे खोल रहे उसी तरह हम लोग को फिटिंग करना होगा। तो ये खुल गया। अब ये जो फ्रंट का जो कैबिनेट है उसमें दो स्क्रू रहता है, तो फ्रंट का कैबिनेट भी खोलेंगे। तो दोनों स्क्रू को पहले खोलेंगे, उसके बाद ये खुलेगा। तो एक स्क्रू खुल गया है, तो ये दूसरा स्क्रू, इसमें हल्का सा जंग लग गया है, तो हल्का सा ठोकेंगे ना तो ये जंग से हट जाएगा। ये तो खुल गया, आसानी होगा खोलने में। अब नीचे में भी देखिए, पूरा नीचे का स्क्रू जो है वो भी पूरा सड़ गया है। तो पहले पिन से हम लोग घाट बना लेंगे, उसके बाद हल्का सा इसमें हल्का सा किसी चीज़ से ठोकेंगे स्क्रू ड्राइवर या यानी घाट बन जाए। देखिए ये घाट बन गया और पूरा दम लगा के ये फिर स्क्रू खुलेगा तो ये आराम से खुल जाएगा, नहीं तो ये स्लिप कर गया ना तो बहुत दिक्कत हो जाएगा खोलने में स्क्रू। तो ये स्क्रू खुल गया, तीनों स्क्रू खोलेंगे तो हम लोग तीनों स्क्रू खोल दिए। अब ये गैस किट हम लोग बाहर खोलेंगे। तो गैस किट में रिंग पहले लगा हुआ रहता है, तो पहले रिंग को निकालेंगे, उसके बाद गैस किट निकलेगा। तो ये देखिए ये गैस किट रिंग निकाल रहे हम लोग, तो ये रिंग निकल गया। अब गैस किट को भी हटा लेंगे, उसके बाद फ्रंट वाला कैबिनेट पूरा निकलेगा। उससे पहले हम लोग डोर लॉक को स्विच जो है डोर लॉक स्विच उसको हम लोग जैक से हटाएंगे। तो ये देखिए ये लॉक में फंसा हुआ रहता तो ये खुल गया। अब ये डोर लॉक स्विच है तो इसको भी हम लोग खोल दिए। अब ये कैबिनेट बाहर निकल गया। अब हम लोग सामने के जितने भी पार्ट है सब खोलेंगे एक एक करके। पहले हम लोग डिटर्जेंट बॉक्स का स्क्रू खोलेंगे और पीछे ये इनलेट वाल्व का दो स्क्रू है तो दोनों स्क्रू को खोलेंगे, उसके बाद ये खोलेंगे। तो दोनों स्क्रू खुल गया है। अब इनलेट वाल्व का जो जैक है उसको खोलेंगे, जैक को। तो ये दोनों जैक खुल गया है। अब ये हॉस पाइप खोलेंगे, ये स्प्रिंग है तो स्प्रिंग को सेट करके ये खुल जाएगा। और नीचे भी ये एक हॉस पाइप है, इसको स्प्रिंग को पुश करेंगे तो ये आराम से नीचे खींचेंगे तो ये आराम से खुल जाएगा। तो ये खुल गया है पूरा डिटर्जेंट बॉक्स सेट पूरा हम लोग खोल दिए। अब ये पत्थर है, ये पूरा ड्रम को बैलेंस करता है, तो ये पत्थर को भी हम लोग खोलेंगे। ये नहीं रहेगा तो बहुत ज़्यादा एकदम अनबैलेंस आपस में टकराने लगेगा, तो ये बैलेंस करने के लिए ये पत्थर लगाया दिए दिए जाता है। तो इसमें तीन स्क्रू है तो तीनों स्क्रू को खोलेंगे हम लोग नट है, तो ये खुल गया। अब सामने का भी पूरा पत्थर है, दो पत्थर है तो उसको भी हम लोग खोल लेंगे। तो ये देखिए ये पत्थर खुल गया। अब नीचे ये जो है <clears throat> उस पर पानी का फिर हॉस पाइप, इसको भी हम लोग खोलेंगे। ड्रेनेज का जो है जो पानी जाता है ड्रेन पंप में, तो इसको टाइट करेंगे तो ये खुलेगा। तो देखिए ये खुल गया। अब नीचे खींचेंगे तो ये आराम से खुल जाएगा।
अब ये ड्रम का जितना भी हम लोग का स्क्रू है, बारह गो स्क्रू है तो ये बारह गो स्क्रू आराम खोलेंगे, उसके बाद ये ड्रम आगे में खुल जाएगा आराम इजी। उसके बाद हम लोग देखेंगे स्पाइडल टूटा हुआ या बैरिंग ख़राब है, उसके बाद पता चलेगा कि ये दोनों कारण से ये बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा था। तो पहले हम लोग ड्रम का आगे का पूरा खोलेंगे। तो ये देखिए, ये पूरा स्क्रू खुल गया, आगे का पूरा ये ड्रम खुल गया और ये पूरा ये ड्रम है, वो कैबिनेट था सॉरी। अब खोलने के लिए ड्रम को बाहर निकालने के लिए पीछे से हम लोग ये रिंग रिंग्स के मदद से इसको खोलेंगे रिंग को। तो ये नट खुल रहा है, तो हल्का हल्का रिंग को घुमाएंगे तो ये नट बाहर आएगा बाहर। तो ये नट निकल गया। अब रिंग को भी खोल दिए। अब हल्का से इसको ठोकेंगे तो ये ड्रम बाहर आ जाएगा। तो स्क्रू में फंसा के ये ठोके हम लोग ताकि ये घाट ख़राब ना हो। तो ये आराम से ये खींचेंगे तो ये खुल गया। अब इसके अंदर हम लोग देखेंगे, देखिए ये स्पाइडल ठीक है, ये टूटा हुआ नहीं है, ब्रोकन रहता तो ये घूमता भी नहीं और आपस में टकराता। और ये देखिए ये वायरिंग बहुत, वायरिंग के, के वायरिंग ख़राब था, उसके कारण ये आवाज़ कर रहा था। आगे वाला वायरिंग ख़राब है और ये पीछे वाला वायरिंग भी सही है। तो इसको हम लोग आगे वाला वायरिंग को खोलेंगे, उसके कारण आवाज़ कर रहा था बहुत ज़्यादा। तो देखिए ये पीछे से हल्का सा ठोकेंगे तो ये वायरिंग बाहर निकलेगा। तो ऐसे हम लोग को बैलेंस नहीं मिल रहा है, काहे कि स्प्रिंग है तो ठीक से प्रेशर नहीं बन रहा है कि बाहर ये निकले बैरिंग को। तो ये देखिए ये बैरिंग कितना ज़्यादा जंग लग गया था पानी से। तो देखिए हम लोग फिर से छेनी छेनी के मदद से ठोक रहे कि बाहर निकले, प्रेशर नहीं बन रहा था, उसके कारण हम लोग को पूरा ये फिर मोटर वोटर खोल के फिर ड्रम को बाहर निकालना होगा, तब ये बैरिंग निकलेगा। तो प्रेशर उस, उस टाइम अच्छा प्रेशर लगेगा। इसमें क्या है, अभी प्रेशर नहीं बन पा रहा है ठीक से, उसके कारण नहीं खुल रहा, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है। तो ये हम लोग मोटर को पूरा खोलेंगे, पूरा यानी सेट को पूरा खोल के बाहर ही फिर ड्रम निकालेंगे। तो ये मोटर को हल्का सा खींचेंगे,
इतना अच्छा टाइट
ये मोटर खुल गया,
नीचे दिखाइए।
सब चीज़ कनेक्शन खोल दिए। अब देखिए ये स्प्रिंग जो है ना, स्प्रिंग को पकड़ के ये ड्रम को बाहर निकालेंगे। तो ये दोनों स्प्रिंग को हम लोग पकड़ लिए और ये ड्रम को हम लोग बाहर निकाल रहे हैं।
तो ये निकल गया ड्रम। अब आराम से नीचे देखिए इसको रख देंगे और आराम से प्रेशर बनेगा और ये फिर बैरिंग निकल जाएगा बाहर। तो आराम से देखिए छेनी की मदद से ठोक रहे, प्रेशर भी लग रहा है, तब ये निकल जाएगा। देखिए और से क्या हो रहा था कि नहीं बन पा रहा था बैलेंस। अभी देखिए ये बैरिंग निकल गया और बैरिंग ये ख़राब था।
बासठ ज़ीरो छः का ये बैरिंग है आगे का और पीछे का बासठ ज़ीरो पाँच का बैरिंग है।
देखिए
तो हम लोग इसको साफ़ करके लगाएँगे नया बैरिंग। तो ये देखिए नया बैरिंग है, इसको हम लोग फिट करेंगे। तो इसको अच्छा से बराबर करके ये हम लोग लेवल करके फिर इसको ठोकेंगे बैरिंग को ऊपर से रख के। तो ये बैरिंग को बराबर में घाट में बैठा दिया। अब हथौड़ी का मदद से इसको ठोकेंगे। इसमें क्या हो रहा था, इसका जो हथौड़ी का जो ये हैंडल है वो लंबा था, उसके कारण ठीक से नहीं ठोका रहा था। तो ये हम लोग छेनी का मदद से ये ठोके तो ये ठोका गया पूरा लेवल में ये बैठ गया बैरिंग। अब हम लोग पीछे का बैरिंग चेंज करेंगे। ऐसे तो बैरिंग पीछे का सही था, मगर हम लोग नया बैरिंग लगा दे रहे ताकि कस्टमर कंप्लेन नहीं करे दोबारा। तो ये देखिए हम लोग नया बैरिंग हम लोग फिट कर रहे हैं। तो ये दोनों बैरिंग को आपस में रख के फिर आराम से हथौड़ी से ठोकेंगे और ये लेवल करेंगे फिर ठोक ठोक के हल्का। तो ये बैरिंग नीचे जा रहा है, ये देखिए। तो ये नीचे चल गया, थोड़ा सा और जाएगा, फिर उसके बाद ये लेवल हो जाएगा बैरिंग। तो ये बराबर हो गया। तो अब बैरिंग में आवाज़ भी नहीं है, चेक कर लिए। अब ये आगे का पैकिंग हम लोग लगा दिए हैं। अब इसको हम लोग ड्रम को फिट करेंगे जैसे खोले थे। एक बार घुमा के चेक कर लेंगे कि आवाज़ आ रहा है कि नहीं। तो ये देखिए ये आवाज़ नहीं आ रहा है। तो रिंग उंग लगा के फिर हम लोग इसको नट उट टाइट कर देंगे इसमें जैसे खोले थे। तो ये अच्छा से फुल टाइट होना चाहिए, इससे भी आवाज़ होता है। ये ढीला रहेगा तो आवाज़ करेगा ड्रम जब चलेगा तो मशीन। तो ये फुल टाइट होना चाहिए। ये फुल टाइट हो गया है। अब आगे का कवर इसका लगाएंगे पूरा। इसको लो देख के बैठाना पड़ता है बराबर में। ये ये देखिए ये बराबर में बैठ गया। अब इसका नट जितना भी हम लोग खोले थे इसको पूरा नट को पूरा टाइट कर देंगे हम लोग।
तो ये टाइट हो गया। और ये देखिए, ये स्प्रिंग जो है ना, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये स्प्रिंग लेफ़्ट राइट होना चाहिए लगा हुआ, नहीं तो दोनों एक तरफ लगाएंगे तो उससे भी अनबैलेंस होता है। तो अभी देखिए हम लोग स्प्रिंग अभी लगाएंगे, लगाने जा रहे हैं। ये बैठ गया। अब नीचे का जो सॉकर है वो सॉकर को हम लोग लगा लेंगे। इसमें ग्रीस लगा के फिर ये सॉकर बैठाएंगे ताकि आराम से ये खेले सॉकर। तो ये सॉकर दोनों में लगा दिए। ये जो स्प्रिंग है ना, देखिए एक लेफ़्ट साइड होना चाहिए, एक राइट साइड होना। तो देखिए ये हम लोग राइट साइड लगाए, इसका मुंह देखिए ये राइट साइड है, ये अब एक तरफ का लेफ़्ट साइड, यानी अल्टी पल्टी होना चाहिए, दोनों सेम तरह नहीं लगाना चाहिए, नहीं तो अनबैलेंस होकर फिर आवाज़ करेगा ये।
तो आगे का जितना भी पार्ट है हम लोग सब पार्ट फिट कर दिए, जितना भी सामान है सब पार्ट फिट कर दिए। पीछे का भी मोटर हो गया, बेल्ट हो गया, सब जितना भी पार्ट है सब फिट कर दी। ये डोर स्विच है, तो इसका जैक जो लगाएंगे, इसको जैक लगाने के बाद आगे का कैबिनेट है फिट करेंगे। तो साइड में जो लॉक है, ये देखिए साइड साइड में लॉक रहता है, तो दोनों लॉक में बैठाएंगे तो ये बैठ गया। अब स्क्रू भी टाइट कर दिए हम लोग। अब पूरा हम लोग ये देखिए पूरा फिट हो गया, कनेक्शन सब हो गया, चालू भी हो गया मशीन। तो अब इसमें आवाज़ भी नहीं आ रहा है एक भी, स्मूथ चल रहा है, एकदम एकदम स्मूथ चल रहा है, एक भी आवाज़ नहीं आ रहा है। नहीं तो पहले बहुत ज़्यादा आवाज़ हो रहा था, उसके कारण प्रॉब्लम कर रहा था वायरिंग के कारण। तो आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन टिपिए और ज़्यादा से।